नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
WHO ने कोरोना वैक्सीन को लेकर एक नई चेतावनी दी है। WHO ने कहा है कि वायरस से बचने के लिए वैक्सीन के अगले साल 2021 के मध्य तक व्यापक टीकाकरण की उम्मीद नहीं करता है। WHO के प्रवक्ता ने कहा कि वैक्सीन की प्रभावशीलता, सुरक्षा और उसके जांच के महत्व पर ज़्यादा जोर देनी चाहिए और मंजूरी देने की प्रक्रिया को गंभीरता से लिए जाने की जरूरत है। WHO ने कहा कि वैक्सीन को लेकर हमें यह भी देखने की जरूरत है कि यह कितना सुरक्षित है। WHO के अध्यक्ष ने चेतावनी देते हुए कहा कि लॉकडाउन इतनी जल्दी खोलना तबाही का कारण बनेगा। मैट्रिक इंटर संपूरक परीक्षा 2020 में सम्मिलित होने के लिए लगभग पचास हज़ार परीक्षार्थियों ने आवेदन जमा किया है। मैट्रिक के सत्ताईस हज़ार व इंटर के तेईस हज़ार परीक्षार्थियों ने आवेदन जमा किया है। बता दें कि विलंब शुल्क के साथ परीक्षार्थी आज पाँच सितंबर तक फॉर्म जमा कर सकते हैं। उधर संपूरक परीक्षा की तिथि अभी तक घोषित नहीं की गई है। नौवीं से बारहवीं के छात्र 21 सितंबर से स्कूल जा सकते हैं। राज्य में नौवीं से बारहवीं कक्षा तक के छात्रों के लिए 21 सितंबर से स्कूल खोले जाएंगे। हर दिन 50 फीसदी शिक्षक स्कूल आएंगे और वे छात्रों को विषयवार परामर्श देंगे। इसके लिए छात्रों को अभिभावकों से सहमति पत्र लाना होगा। मैट्रिक और इंटर की परीक्षा को देखते हुए यह निर्णय लिया गया है। बता दें कि मैट्रिक और इंटर की परीक्षा फरवरी माह में होगी। झारखंड में पंद्रह सौ सैंतीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से 126, चतरा पाकुड़ से एक एक, देवघर से 30, धनबाद से 27, दुमका से 25, गढ़वा से 28, गिरिडीह हजारीबाग व गोड्डा से 22 22, गुमला से 12, जामताड़ा से 17, खूंटी से 48, कोडरमा से 38, लोहरदगा से 20, पलामू से सड़सठ, रामगढ़ से एक सौ तिरसठ, साहिबगंज से 10, सरायकेला से 32, सिमडेगा से 15 व पश्चिमी सिंहभूम से सतासी मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या अड़तालीस हजार उनचालीस है, जबकि बत्तीस हजार तैंतालीस लोग स्वस्थ हुए और चार सौ सैंतालीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या चालीस लाख बीस हजार दो सौ उनचालीस है, जबकि इकतीस लाख चार हजार पाँच सौ बारह लोग स्वस्थ हुए और उनहत्तर हजार छः सौ पैंतीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस सतासी हजार एक सौ पंद्रह मिले, जबकि उनहत्तर हजार छः सौ पच्चीस लोग स्वस्थ भी हुए हैं। शुक्रवार को तीन की मौत हुई है, जो जमशेदपुर से दो और धनबाद से एक हैं। शुक्रवार को ग्यारह सौ सत्तावन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार है: रांची चौवालीस सौ छब्बीस, पूर्वी सिंहभूम छब्बीस सौ छियासी, बोकारो आठ सौ एक, चतरा तीन सौ पैंतालीस, देवघर एक सौ तीन, धनबाद चार सौ छत्तीस, दुमका दो सौ सात, गढ़वा दो सौ बयासी, गिरिडीह चार सौ बाईस, गोड्डा एक सौ सैंतालीस, गुमला तीन सौ अड़तालीस, हजारीबाग सात सौ उनसठ, जामताड़ा एक सौ उनचास, खूंटी तीन सौ पंद्रह, कोडरमा सात सौ छः, लातेहार तीन सौ पचपन, लोहरदगा एक सौ छिहत्तर, पाकुड़ एक सौ चालीस, पलामू तीन सौ छप्पन, रामगढ़ आठ सौ पचपन, साहिबगंज तीन सौ इकतीस, सरायकेला पाँच सौ पचहत्तर, सिमडेगा दो सौ सत्ताईस, पश्चिमी सिंहभूम तीन सौ चौरासी मरीज एक्टिव हैं।
पारा शिक्षकों की नौकरी साठ वर्ष। राज्य के पारा शिक्षकों की सेवा शर्त नियमावली को गुरुवार को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने स्वीकृति दे दी है। नियमावली में पारा शिक्षकों के सेवा स्थायीकरण व मानदेय के समतुल्य देने का प्रावधान किया गया है। बता दें कि पारा शिक्षक अब साठ वर्ष की उम्र तक अपनी सेवा दे सकेंगे। उन्हें बावन सौ से बीस हजार रुपये का वेतनमान दिया जाएगा। शिक्षक पात्रता परीक्षा में सफल पारा शिक्षकों को वेतनमान पाने के लिए कोई परीक्षा देने की आवश्यकता नहीं होगी। रांची पहुंची केंद्रीय जांच टीम। रांची, धनबाद व पूर्वी सिंहभूम तीन जिलों में कोरोना के संक्रमण की रोकथाम को लेकर किए जा रहे उपायों की समीक्षा के लिए केंद्र सरकार की तीन सदस्यीय टीम शुक्रवार को रांची पहुंची। रांची पहुंचने के बाद टीम के सदस्यों ने नामकुम स्थित आरसीएच निदेशालय में स्वास्थ्य विभाग व निदेशालय के पदाधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक के दौरान विभागीय अधिकारियों ने पूरे राज्य की स्थिति से टीमों को अवगत कराया। बता दें कि यह जांच टीम रांची, धनबाद व पूर्वी सिंहभूम में दस दिनों तक रहकर जिलों में अवस्थित कोविड सेंटरों के साथ साथ कंटेनमेंट जोन का निरीक्षण करेंगी। सीएम hemant Soren ने प्रधानमंत्री को लिखा पत्र, जीएसटी मामला। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने शुक्रवार को ट्वीट करके बताया कि उन्होंने आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक पत्र लिखा। इस पत्र के जरिए उन्होंने पीएम को बताया कि राज्य को जीएसटी के पैसे देने में केंद्र कितनी अड़चनें डाल रहा है। इस पर झारखंड मुक्ति मोर्चा ने मुख्यमंत्री का आभार जताया। बता दें कि मुख्यमंत्री hemant Soren ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को संबोधित तीन पन्ने की एक चिट्ठी शेयर की है। इसके साथ लिखी कि उन्होंने जीएसटी मुआवजा मिलने में केंद्र की ओर से खड़ी की जा रही बाधाओं के बारे में प्रधानमंत्री का ध्यान आकृष्ट कराया है। प्लाज्मा डोनेट करने के लिए पलामू पुलिस के 22 जवान पहुंचे रांची। झारखंड में कोरोना संक्रमण के मामले हर दिन बढ़ते जा रहे हैं। साथ ही इस संक्रमण के कारण राज्य में मौत के मामले भी बढ़ रहे हैं। ऐसे में जो कोरोना मरीज स्वस्थ होकर घर लौट चुके हैं, ये लोग प्लाज्मा दान कर लोगों की जिंदगी बचाने की कोशिश कर रहे हैं। इसी क्रम में शुक्रवार को पलामू जिला मुख्यालय मेदिनीनगर पुलिस लाइन के 22 जवानों सिर्फ इसलिए रांची आ रहे हैं ताकि वे अपना प्लाज्मा दान कर सके। निजी चिकित्सकों एवं पारा चिकित्सा कर्मियों को सरकारी मुआवजा की मांग आईएमए। मुख्यमंत्री hemant Soren से आईएमए झारखंड के पदाधिकारियों ने मुलाकात की। मुख्यमंत्री से पदाधिकारियों ने शुक्रवार को कोरोना महामारी के दौरान संक्रमित निजी चिकित्सकों एवं पारा चिकित्सा कर्मियों को निर्धारित सरकारी मुआवजा उपलब्ध कराने एवं शहीद का दर्जा देने से संबंधित ज्ञापन सौंपा।